सबी भाईयों और बहनों से नम्र निवेदन है कि थोड़ा अपना कीमती समय निकाल कर इस वोईस मेसेज को जरूर सुनें दोस्तों देखिए बहुत सारे ऐसे भाई बहन हैं जिनका मांक्स अच्छा होते हो भी वो मेरिट लिस्ट में नहीं आये हैं कारण बहुत सारे हैं संद्रेवाले भी बाहर हैं दूसरा क्या ये सौफ्टर की गड़बड़ी है या फिर सरकार ने पैसे खाकर नॉन कॉलिफाइड को कॉलिफाइड कराकर मेरिट लिस्ट में डाल दिया है इसमें बेल्टरॉन की भूमिका बहुत की ज़्यादा संद्यास पद है अगर नौकरी ही नहीं देनी थी सरकार को तो फिर हमें क्वालिफाइड का लॉलिफाइड क्यों पकड़ाया गया हमारे पास समय बहुत कम है और मुद्दे बहुत ज़्यादा क्योंकि अगर एक बार स्टेडूल जारी हो गया और स्कूर कार्ट छपके आ गया तो भाईयो हम बहुत पीछे हो जाएगे और शायद हम कुछ ना कर पाएं सबसे नमर निवेदन है कि एक जुट हो जाएं यही सही समय है तभी हम अपना हक ले पाएंगे आप सभी को पटना आना होगा ताकि सरकार को भी हमारी स्ट्रंथ दिख सके और केस तो करना ही है तभी स्टे लगेगा अधर्वाइस हम आज जो रोना रो रहे हैं शायद पू 94,000 सिक्षक सीटाइट कौलिफाइड और टीटी कौलिफाइड गरदनी बाग और भी बहुत सारा धर्ना परदर्शन सरकार का समर्थन मिला उनको और पार्टियों का समर्थन मिला फाइनली उनका नियोजन होने जा रहा है लेकिन हमारा क्या जब सीट 37,000 थी और आज भी सा भाई लोग हैं वो हमें personal message कर दें ताकि हम जुम meeting पे एक पार साथ में बैठ के बात कर सकें और एक से दो दिन आज और कल बस दो दिन हमारे पास तभी हम निर्णे ले पाएंगे कि आगे क्या करना है हमें सिख्षा मंतरी के पास जाना है सची वाले जाना है सिख्षा विभ